सो वेलकम बैक गाइस, आप सबका फिर से स्वागत है एक और नई अमेजिंग वीडियो में। और अगर आप भी मेरी तरह ऐसी वीडियोस बनाते या फिर gaming करते हैं तो एक अच्छे mic की जरूरत तो बिल्कुल होगी। और अगर gaming हेडफोन से gaming करते हो तो सबको पता ही है कि उनके जो mic होते हैं ना वो इतने अच्छे नहीं होते। तो इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आज मैं लेकर आया हूँ Fifine की तरफ से आने वाला A6V gaming microphone, बोले तो फुल RGB microphone है। तो ये वीडियो पूरा देखिएगा क्योंकि इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ इस mic का फुल डिटेल review, क्योंकि मैं इस mic को काफी टाइम से यूज कर रहा हूँ और इस mic की unboxing भी करेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है या फिर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस क्या कर रहे हो, जल्दी से जाकर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले इस mic को अनबॉक्स कर लेते हैं और देखते हैं कि हमें इस बॉक्स के अंदर क्या-क्या देखने को मिलता है। तो जैसे हम इस बॉक्स को ओपन करते हैं हमें सामने ये यूजर गाइड देखने को मिलती है और उसके नीचे ये mic देखने को मिलता है। और उसके अलावा हमें बॉक्स के अंदर ये USB to type C cable भी देखने को मिलती है, जिसकी क्वालिटी वाकई में मुझे काफी बढ़िया लगी। और गाइस मुझे ये काफी बढ़िया बात लगी कि इस mic के अंदर हमें आउटपुट के लिए टाइप सी पोर्ट दिया हुआ है, तो आप इस mic को अपने पीसी, लैपटॉप, कंसोल, फोन किसी से भी कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये चीज मुझे काफी कन्वीनियंट लगी। और इन सब के अलावा हमें बॉक्स के अंदर ये स्टैंड देखने को मिलता है जो कि गाइस वाकई में काफी हैवी है। और गाइस अगर मैं बात करूं इस mic की तो ये पूरा mic हमें इस प्लास्टिक बिल्ड में देखने को मिलता है, जिसकी क्वालिटी मुझे देखने में तो काफी सही लग रही है। और इस mic के सामने की तरफ हमें ये पॉप फिल्टर देखने को मिलता है, जिसके अंदर हमें ये मेटल ग्रिल देखने को मिलती है। और इस मेटल ग्रिल के ऊपर हमें ये स्माइली का लोगो भी मिलता है, जो कि देखने में काफी बढ़िया लग रहा है। और इस फिल्टर के पीछे हमें ये मेन mic देखने को मिलता है और इस mic के ऊपर भी हमें मेटल ग्रिल देखने को मिलती है। और क्योंकि हमें इसके अंदर RGB लाइट्स भी मिलती है तो इस ग्रिल से जो RGB लाइट्स दिखती है ना वो देखने में काफी बढ़िया लगती है। और इस mic के पीछे हमें ये स्टैंड लगाने के लिए भी अटैचमेंट दी हुई है। तो चलिए जल्दी से इस स्टैंड को अटैच कर देते हैं। और गाइस ये जो स्टैंड है ना वाकई में काफी हैवी है, क्योंकि ये पूरा स्टैंड एकदम प्योर मेटल से बना है, जो कि प्रैक्टिकली मुझे काफी सही लगा, क्योंकि जितना हैवी इसका स्टैंड होगा ना उतना स्टडी ये mic रहेगा। और अगर गलती से mic पे हाथ भी लग जाए ना तो ये mic गिरेगा नहीं। तो ये मुझे काफी सही चीज लगी। और स्टैंड लगाने के बाद ये mic कुछ इस तरह का दिखता है और ये mic ज्यादा जगह भी नहीं लेता, तो अगर आप gaming वगैरह करते हो ना तो आप इसको आराम से अपने टेबल पे रख सकते हो। और गाइस साउंड गेन को एडजस्ट करने के लिए हमें इस mic के नीचे ये रेगुलेटर भी देखने को मिलता है। और गाइस हमें इस mic के ऊपर touch sensor भी मिलता है, जो कि बेसिकली दो काम करता है। एक तो इसकी RGB लाइट को ऑन ऑफ करता है और इस mic को म्यूट या अनम्यूट करता है। तो एक बार टैप करने पे इसकी RGB लाइट्स ऑफ हो जाएगी और ये mic म्यूट हो जाएगा, और वापस टैप करने पे इसकी RGB लाइट्स ऑन हो जाएगी और ये mic अनम्यूट हो जाएगा। तो बेसिकली जब इस mic की RGB लाइट्स ऑन होगी ना तब ये mic अनम्यूट है, और जब इसकी RGB लाइट्स ऑफ है तो ये mic म्यूट पे है। और इसका ये वाला जो फीचर है ना वो मुझे काफी सही लगा, क्योंकि अगर आप लाइव स्ट्रीम कर रहे हो और आपको किसी का कॉल आ जाए तो आपको सिर्फ एक बार टैप करना है और फिर आप वो कॉल पिक कर सकते हैं। तो ये फीचर मुझे लाइव स्ट्रीमर्स के लिए तो काफी बढ़िया लगा। और अगर आप भी एक लाइव स्ट्रीमर हो ना तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइएगा। और गाइस अगर मैं बात करूँ इस mic की कि ये कैसे साउंड रिकॉर्ड करता है,
तो गाइस अभी आपको ये जो आवाज़ आ रही है ना वो आ रही है इस mic से। और गाइस एक चीज़ तो कहनी पड़ेगी, कि ये mic मेरे इस प्रेजेंट mic से भी काफ़ी बढ़िया है, क्योंकि अभी मेरा जो फ़ैन है ना वो एकदम फुल वॉल्यूम पे चल रहा है और ये mic उसकी नॉइस को काफ़ी अच्छे से कैंसिल आउट कर रहा है। और अगर मैं आपको सुनाऊँ कि मेरा mic कैसे रिकॉर्ड कर रहा है,
तो अब आप सुन सकते हैं कि मेरे इस mic की वॉइस रिकॉर्डिंग में फैन की कैसी आवाज़ आ रही है।
और अगर मैं इसका ये सेंसर टेस्ट करके दिखाऊँ ना तो सिंगल टैप पे ये म्यूट हो जाता है। मैं वापस इसको टैप करता हूँ ना तो ये mic अनम्यूट हो जाता है। तो ये मुझे काफ़ी कन्वीनियंट लगा। और अब अगर मैं इसका रेगुलेटर टेस्ट करके दिखाऊँ ना तो मैं धीरे धीरे इसका साउंड गेन कम करता रहता हूँ और लास्ट में जाके ये एकदम म्यूट हो जाएगा और इसके साउंड गेन को बढ़ाते हुए आपको आवाज़ वापस से सुनाई देने लगेगी।
तो गाइस जैसा कि आपने सुना, इस mic की जो sound quality है ना वो वाकई में काफी बढ़िया है और होगी भी क्यों नहीं। हमें साउंड प्रोसेसिंग के लिए इसके अंदर बिल्ट इन साउंड कार्ड भी देखने को मिलता है, जिसकी मदद से ये mic काफी अच्छे से साउंड को प्रोसेस कर पाता है और बैकग्राउंड की नॉइस को काफी अच्छे से कैंसिल आउट भी कर पाता है। और मुझे तो इसकी sound quality वाकई में काफी बढ़िया लगी, लेकिन आपको इसकी sound quality कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइएगा। और हाँ, मैंने आपको इसकी RGB लाइट्स के बारे में तो बताया नहीं। हमें इस mic के अंदर रेडिएंट RGB लाइट्स देखने को मिलती है, जिसका मतलब इसकी जो RGB लाइट्स है ना अपने आप चेंज होती रहेगी थोड़ी थोड़ी देर में। और मेरा जो पीसी सेटअप है ना उसके अंदर तो फुल RGB लगी हुई है, तो ये mic मेरे पीसी सेटअप के साथ भी काफी बढ़िया लगता है। और अगर मैं अपने एक्सपीरियंस की बात करूँ ना इस mic के साथ, तो मैंने इस mic को यूज करके काफी सारे गेम खेले। मेनली तो मैंने पबजी, सीओडी वाले मल्टीप्लेयर्स गेम खेले, जिसके अंदर mic का सबसे ज्यादा यूज होता है। तो जब मैं इस mic को यूज करके ये गेम्स खेल रहा था ना, तो सामने वाले प्लेयर से मुझे फीडबैक भी मिल रहा था कि आपकी आवाज काफी क्लियर आ रही है, कौन सा mic यूज कर रहे हो आप। तो अगर सच में अगर आप gaming करते हो, लाइव streaming करते हो या फिर मेरी तरह ऐसे बैठे बैठे वीडियोस बनाते हो, तो ये mic आपके लिए काफी बढ़िया रहने वाला है। और अगर मैं बात करूँ इस mic के प्राइस की, तो फिलहाल हमें ये mic ऑनलाइन लगभग 2500 में देखने को मिलता है, जो कि मेरे को इस mic के हिसाब से काफी डिसेंट प्राइस लगी, क्योंकि इसकी जो साउंड प्रोसेसिंग है ना वो काफी बढ़िया है और बिल्ड क्वालिटी वाइज भी ये mic मुझे काफी सही लगा। सो गाइस that's it, आज की वीडियो में इतना ही। आपको ये mic कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताएं, और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना और इस चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलना। आपके एक लाइक और एक सब्सक्राइब से मुझे काफी मोटिवेशन मिलती है। तो मैं मिलता हूँ आपको ऐसे ही नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो में। मुझे फिलहाल इसके साथ और गेम्स खेलने भी जाना है। So good bye.